हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूँ जूही। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ idlirecipe. हम बनाएँगे आज बहुत ही कम सामान में, बिना इनो के, बिना बेकिंग सोडा के, एकदम सॉफ्ट स्पंजी जालीदार इडली, एकदम बढ़िया, बहुत ही कम सामान में। चलिए हाँ, और साथ ही बताऊँगी एकदम बढ़िया नारियल की चटनी। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं।
ये होंगे।
हमें चाहिए तीन कटोरी चावल, एक कटोरी उड़द दाल। मैंने मेज़रमेंट इस कटोरी से किया है, आप चाहें तो कप से भी कर सकते हैं। तीन कप चावल, एक कप उड़द दाल। दाल आप बिना छिलके वाले भी ले सकते हैं और इसे हम ओवरनाइट के लिए सॉफ्ट करेंगे। गाइस देख सकते हैं बारह घंटे बाद हमने दाल को अच्छे से साफ करके इसका छिलका निकाल दिया है और चावल दाल दोनों हमने अच्छे से साफ कर लिए हैं और हम बढ़िया से इसका एक पेस्ट बनाएँगे। पानी हमें इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत ही थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम बढ़िया सा इसका पेस्ट बनाएँगे। आप देख सकते हैं मैंने एकदम बढ़िया इसका पेस्ट बना लिया है मिक्सी में ग्राइंड करके। हमें ज़्यादा इसमें पानी ऐड नहीं करना है। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, एकदम बढ़िया कंसिस्टेंसी में हमें ऐसे ही रखना है, तभी हमारी इडली एकदम बढ़िया बनेगी। और हम इसे अच्छे से हाथ, हमें इसे हाथ से ही ऐसे ऐसे हमें बढ़िया से इसे मिलाना है एकदम। इसे इसका फॉर्मेशन जो है बहुत ही बढ़िया होगा। देख सकते हैं मैं इसे हाथ से कैसे मिक्स कर रही हूँ। इससे इसका फॉर्मेशन बहुत ही बढ़िया होगा। इसे हम रख देंगे ढक कर करीब बारह घंटे के लिए। अच्छा, ये देख सकते हैं बारह घंटे बाद हमारा बैटर एकदम बढ़िया से फर्मेट हो चुका है। ये देखिए गाइस, एकदम बढ़िया देख सकते हैं, एकदम हमारा बैटर फूल के कितना ज़्यादा हो गया है। हमें ऐसे ही रखना और हम निकाल लेंगे एक बाउल में। हमें जितना बनाना है हम उतना ही निकालेंगे। हमें इसमें, हमने इसमें नमक वमक कुछ भी नहीं ऐड किया है। अब हम इसे इस बाउल में निकाल लेंगे और बाकी का बचा बैटर हम साइड में रख देंगे। हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक हमें ज़्यादा भी नहीं डालना है, बस आधा ही चम्मच में चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और इसे मिक्स कर लेंगे। गाइस बहुत ही हम ना इसमें इनो डालेंगे ना बेकिंग सोडा डालेंगे, एकदम हमारी इडली बढ़िया सॉफ्ट स्पंजी बनेगी, एकदम बढ़िया। आप देख देख सकते हैं मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है।
अब मैंने लिया है इडली प्लेट, इस पर लगाएँगे हम थोड़ा थोड़ा सा ऑयल। अगर आपके पास इडली स्टीमर नहीं है तो आप कोई भी कढ़ाई या पतीला ले सकते हैं, उसमें पानी गर्म करिए और किसी भी कटोरी में आप अपना बैटर डालिए और एक प्लेट के ऊपर उसको रख दीजिए बढ़िया से सात से आठ मिनट के लिए आपकी इडली बनकर बढ़िया तैयार हो जाएगी। तो हम सारा बैटर इसमें डाल देंगे। गाइस, हमें इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, नहीं तो हमारी इडली बढ़िया नहीं बनेगी। ऐसे ही हम दूसरे प्लेट में भी तैयार कर लेते हैं डाल के। आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया हमारी, हमारा बैटर कितना ही थिक है। ऐसे ही थिकनेस रहनी चाहिए इसकी, एकदम बढ़िया इडली बन के तैयार होगी। अब मैंने स्टीमर लिया है, हमने पानी रख उबलने के लिए रख दिया था, पानी हमारा एकदम गर्म हो चुका है। आपको एक चीज़ ध्यान देना है यहाँ पे, पानी एकदम हमारा उबल, उबलते हुए गर्म होना चाहिए एकदम। और हम इसमें अब लिड लगा के इसे सात मिनट के लिए स्टीम देंगे। तब तक चलिए हम अपनी चटनी तैयार कर लेते हैं। मैंने लिया है आधी कटोरी मूंगफली और इसे हम थोड़ा सा भूनेंगे। गाइस, एकदम होटल वाले टेस्ट में बनाने के लिए हमें मूंगफली इसमें डालना ज़रूरी है। और डालेंगे हमको इसमें कड़ी पत्ता आठ से दस, एकदम बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे। इसमें डालेंगे कुछ रोस्टेड चना, एकदम इन सबसे बहुत ही हमारी चटनी में टेस्ट इसका बहुत ही बढ़िया आएगा। तो हम थोड़ा थोड़ा इनसे भून लेंगे, ज़्यादा भी नहीं भूनना है। इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च। आपको अगर तीखा पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा हरी मिर्च इसमें ज़्यादा डाल सकते हैं। अब मैंने लिया है एक कटोरी कच्चा नारियल, जो मैंने छोटा छोटा काट लिया है पीसेस में। नारियल को हमें भूनना नहीं है ज़्यादा देर तक, बस हम इसे थोड़ा बस ऐसे मिक्स ही करेंगे इसमें और गैस बंद कर देंगे। गैस बंद करके इसे ठंडा कर लेंगे और इसका हम बढ़िया से चटनी तैयार कर लेंगे अपनी। ये देख सकते हैं मैंने चटनी पीस कर तैयार कर लिया है। एकदम हमारी चटनी बढ़िया, एकदम बढ़िया पेस्ट बन गया है। अब हम देंगे इसमें एक बढ़िया सा तड़का, आधा चम्मच राई, राई को थोड़ा चटकने देंगे। इसमें डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च और आठ से दस कढ़ी पत्ता। बस अब हमारा बढ़िया तड़का बन के तैयार है। चलिए हम इसे डालते हैं चटनी में। ये देखिए गाइस, अब ये जाएगा चटनी के ऊपर। एकदम हमारा बढ़िया तड़का चटनी सब बन के तैयार हो गया है। ये देखिएगा एकदम बढ़िया, इतना बढ़िया टेस्ट आता है इसका कि आप इडली से ज़्यादा चटनी ही खा जाएंगे।
एकदम बढ़िया हमारी चटनी बन के तैयार हो गई है। आप इसे चाहे तो फ्रिज में रख दीजिए, एक से दो दिन ये आराम से चल जाएगा। चलिए हम इडली चेक कर लेते हैं। ये देखेगा सात मिनट बाद हमारी इडली एकदम बढ़िया स्पंजी फूल कर तैयार है। ये देख, आप देख सकते हैं इडली हमारी कितनी फूली फूली है। इसमें मैंने प्लेट निकाल के इसे दो मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया था। ठंडा हो गया है। चलिए हम निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इसकी जाली कितनी बढ़िया इस पर जाली आई है। देख सकते हैं गाइस, एकदम बढ़िया। ये देखिए हमारी इडली एकदम बढ़िया स्पंजी। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में बताएँ हमारी वीडियो आपको कैसी लगी।